नमस्कार दोस्तों, gorakhnath mandir जो Gorakhpur में स्थित है, एक बड़ा ही यूपी में ये कहें कि पाँच साल से एक ऐसा केंद्र बन गया है या एक ऐसा केंद्र बिंदु बन गया है, क्योंकि उसमें एक जो सत्ता के शीर्ष कुर्सी पर बैठा व्यक्ति उसका निवास स्थान है या ये कहें कि उसका मठ है। Gorakhpur के gorakhnath mandir में कल रात एक मुस्लिम युवक ने प्रवेश करने का प्रयास किया, कोशिश की। ऐसा नहीं है कि पूजा के लिए मुस्लिम व्यक्ति ने वहां पर हमला करने की कोशिश की, हमलावर तरीके से घुसने की कोशिश की और अल्लाह अकबर का नारा लगाते हुए अंदर घुसने का प्रयास किया। जब उसको पीएससी वाले जो वहां पर तैनात हैं, कांस्टेबल या कहें कि जो वहां फोर्स तैनात है, उसने रोका तो उसने वहां पर अपना जो बैग से दाव निकाला। दाव क्या होता है कि जिससे कि हम लोग पेड़ काटते हैं या किसी चीज़ की छटाई करते हैं, तो उससे उन्होंने हमला कर दिया। दो पीएससी जवान घायल हो गए। जैसे उसको लोकल लोगों की मदद से पकड़ा गया, तब जाकर उसने अपने बारे में कुछ चीज़ें बताई। तो उसने सबसे पहले जो अहम बात बताई वो ये कहा कि मैं IITMumbai से ग्रेजुएट हूँ, केमिकल इंजीनियरिंग में उसने अपनी इंजीनियरिंग की है। तो दोस्तों, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि केमिकल इंजीनियरिंग में इंजीनियरिंग करने वाला व्यक्ति का माइंड ऐसा कैसे हो सकता है, वो इस तरीके से मंदिर में क्यों घुस रहा था या उसका उसके पीछे क्या औचित्य रहा होगा। तो दोस्तों, आप ये सब मत भूलिए कि जितने भी बड़े-बड़े हाईजैक या जितने भी बड़े-बड़े बॉम्ब ब्लास्ट हमारे पूरी दुनिया में हुए हैं, उन सब के पीछे पढ़े लिखे लोग ही थे। उन सब के मास्टरमाइंड किसी अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज से इंजीनियरिंग ग्रेजुएट, किसी अच्छे डॉक्टरेट कॉलेज से डॉक्टरेट और किसी अच्छे प्रोफेशनल कॉलेज से प्रोफेशनली ग्रेजुएट थे। तो ये सारा जो फैक्टर है कि ये पढ़ा लिखा है, ज़बरदस्ती इसको यहाँ लाया गया, तो ये सारी चीज़ें गलत है और ये निराधार हो सकती हैं। अब दोस्तों, ये देखना होगा कि इसके लिए कुछ टाइम में या कुछ घंटों में या कुछ दिन में कौन सा इस्लामोफोबिया का सेक्शन इसके लिए लगाया जाता है कि लोग इस्लामोफोबिया कर रहे हैं या कौन सा विक्टिम कार्ड पर्स से निकालकर दिखाया जाएगा। दोस्तों, हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति इसके अलावा किसी और धर्म के स्थल पर जाता तो क्या बेअदबी के मामले में ये वहां से जिंदा वापस आ पाता? नहीं, बिल्कुल नहीं आ पाता। ये तो यहाँ लोगों ने इसको पकड़ा, पुलिस की मदद से इसको अस्पताल ले जाया भी गया, जिससे कि इसका ट्रीटमेंट भी चल रहा है। पर किसी और धार्मिक स्थल में ये जाता तो वहां इसको बेअदबी के उसमें मार दिया जाता। तो दोस्तों, हमें ये सारे कंसिडरेशन करने हैं कि क्या चीज़ें हुई है, किस तरीके से ये वहां पहुंचा, क्यों पहुंचा, और केमिकल इंजीनियरिंग करने के बावजूद भी इसके घर वाले ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि इसकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है। मानसिक स्थिति एक व्यक्ति की खराब हो सकती है, इसके साथ एक और व्यक्ति था उसकी तो नहीं खराब हो सकती। ऐसा तो नहीं है कि सारे व्यक्तियों की मानसिक स्थिति एक साथ ही खराब हो सके। तो दोस्तों, आप भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या ये घुसकर वहां क्या करने का प्रयास कर रहा था और इसकी मंशा क्या हो सकती थी और ऐसा भविष्य में ना हो तो इसके लिए क्या रोकथाम भारत सरकार या राज्य की सरकार को करना चाहिए। दोस्तों, वीडियो पसंद आते तो जरूर शेयर कीजिएगा और अपनी राय कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।